Economics virtual classes में आप सभी का स्वागत है। भारतीय अर्थव्यवस्था का विकास के अंतर्गत आज कक्षा 11 से हम भारतीय अर्थव्यवस्था 1950 से 1990 तक का अध्ययन करेंगे। प्यारे बच्चों, आज हम कक्षा 11 में भारतीय अर्थव्यवस्था के अंतर्गत 1950 से 1990 के अंतर्गत जो विकास हुआ उसका विस्तार से अध्ययन करेंगे। तो इस पार्ट में हम देखते हैं कि भारत में पंचवर्षीय योजनाओं का क्या लक्ष्य था, उसके बारे में हम यहाँ पे जानेंगे। और उसके बाद 1950 से 1990 तक विभिन्न क्षेत्रों जैसे कृषि, उद्योग में कौन-कौन सी नीतियाँ अपनाई गई उसको हम समझ सकेंगे। और एक नियमित अर्थव्यवस्था के जो गुण होते हैं और सीमाएँ होती हैं उनकी हम यहाँ पर विवेचना कर पाएंगे और उसको समझ सकेंगे। भारत में योजना का मुख्य उद्देश्य विकास की एक ऐसी प्रक्रिया आरंभ करना है जो रहन-सहन के स्तर को ऊंचा उठाए तथा लोगों के लिए समृद्ध एवं विविधपूर्ण जीवन के नए अवसर उपलब्ध कराए। यह भारत की पंचवर्षीय योजना का लक्ष्य था। तो पंचवर्षीय योजना का जो हमारा लक्ष्य था वो यही था कि लोगों का रहन सहन का स्तर को ऊंचा उठाना और लोगों को नए अवसर प्रदान करना ताकि उनका जीवन बेहतर बन सके। तो आज़ादी के बाद से 1947 में आज़ादी के बाद से भारत में नया विकास आरंभ हुआ। भारत 200 वर्ष के करीब ब्रिटेन के शासन के अधीन था, जिसके कारण भारत का विकास नहीं हो पा रहा था। और आज़ादी के बाद भारत ने अपने राष्ट्र के नवनिर्माण के कार्यों का लक्ष्य अपने हाथ में लिया और देश में प्रगति करी। अब सबसे बड़ी समस्या हमारे देश में ये थी कि कौन सी आर्थिक प्रणाली के माध्यम से देश का विकास किया जाए। कई प्रकार की प्रणाली होती हैं और हमारे जो प्रथम प्रधानमंत्री थे जवाहरलाल नेहरू जी, वो समाजवाद को ज़्यादा महत्व देते थे, क्योंकि समाजवाद हमारा जो अर्थव्यवस्था है उसमें पूरे समाज का विकास होता है और ये सोवियत संघ ने इस अर्थव्यवस्था को अपनाया था। लेकिन इसमें कुछ कमियां भी थी, इसलिए हमारे देश के कई सारे जो नेता थे वो इसको नहीं अपनाना चाहते थे। और इसमें सबसे बड़ी समस्या थी कि इसमें कोई निजी संपत्ति नहीं होती थी और इससे कोई प्रेरणा नहीं मिलती थी आगे कार्य करने को, और भारत में यह कर पाना संभव नहीं था। तो नेहरू जी और स्वतंत्र भारत के अन्य नेताओं ने, चिंतकों ने मिलकर नवनिर्माण के लिए पूंजीवाद तथा समाजवाद के बीच की रूपरेखा को अपनाया और ऐसी अर्थव्यवस्था को चुना कि जो समाजवाद और निजीवाद दोनों के बीच की होगी और जिसमें लोकतंत्र तथा निजी संपत्ति दोनों को स्थान मिलेगा, जिससे लोगों को कार्य करने की प्रेरणा मिलेगी। अब हम सबसे पहले जानेंगे कि आर्थिक प्रणाली किस प्रकार की होनी चाहिए। तो सबसे पहले ये एक समस्या आती कि देश में किन वस्तु और सेवाओं का उत्पादन किया जाए। मतलब अगर हमें अपने देश में किस प्रकार की वस्तु सेवा को उत्पादन करना चाहिए, क्या गरीबों के लिए या अमीरों के लिए या सारी जनता के लिए, तो एक समस्या उत्पन्न होती है। दूसरी, वस्तु और सेवाओं किस प्रकार उत्पादित की जाए, मतलब मशीनों के द्वारा या श्रम प्रधान वाली टेक्निक का उपयोग किया जाए। तो उत्पादक इस कार्य में मानव श्रम को अधिक प्रयोग करें अथवा पूंजी का, ये एक समस्या आती है। और तीसरी आती है कि उत्पादित वस्तु और सेवाएं विभिन्न व्यक्तियों के बीच किस प्रकार वितरित की जाए, अर्थात जो वस्तु सेवा का निर्माण करे वो लोगों में कैसे वितरण उसका हो। तो ये तीन समस्याएं थी हमारे देश में। तो एक तो होती है पूंजीवादी अर्थव्यवस्था। तो पूंजीवादी अर्थव्यवस्था वो होती है जिसमें वस्तुओं और सेवाओं बाजार की मांग के अनुसार की जाती है। बाजार की मांग के अनुसार जिस वस्तु की मांग ज्यादा होगी उसी वस्तु का निर्माण किया जाता है। जैसे अगर कार की मांग ज्यादा होगी तो कारों का ही उत्पादन होगा, अगर साइकिल की मांग ज्यादा होगी तो साइकिल का ही उत्पादन होगा।
यदि श्रम और पूंजी की अपेक्षा सस्ता है तो अधिक श्रम प्रधान तकनीकों का प्रयोग होगा। यदि श्रम की अपेक्षा पूंजी सस्ती है तो उत्पादन की अधिक पूंजी प्रधान विधियों का प्रयोग होगा। तो पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में उत्पादित वस्तुओं का विभिन्न व्यक्तियों के बीच वितरण उनकी आवश्यकता के अनुसार नहीं होता है। अधिकांश विभाजन का आधार व्यक्तियों की क्रय शक्ति के अनुसार होता है या किन वस्तुओं को खरीदने के वे इच्छुक हैं। तो आपने समझा होगा कि पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में क्या होता है कि व्यक्तियों के बीच जो वस्तुओं का और सेवाओं का वितरण होता है वो उनकी क्रय क्षमता के अनुसार होता है। अर्थात जो व्यक्ति जितनी वस्तु खरीदेगा, जिसके पास जितना अधिक धन होगा, वही व्यक्ति अधिक वस्तु खरीदेगा, और जिसके पास धन की कमी होगी तो वो अधिक वस्तु नहीं कर पाएगा या उस वस्तु का उपयोग नहीं कर पाएगा। और यही व्यवस्था हमारे जो प्रधानमंत्री थे जवाहरलाल नेहरू, उन्हें यह व्यवस्था पसंद नहीं थी, क्योंकि इससे हमारे देश के जो गरीब लोग थे या दूसरे लोग थे उनको अपनी स्थिति सुधारने का मौका नहीं मिलता। तो ये पूंजीवाद अर्थव्यवस्था की विशेषताएं थी। इसी प्रकार एक और अर्थव्यवस्था होती है समाजवादी। इसमें भी कुछ चीजें अच्छी होती हैं, कुछ खराब। इसमें लोगों की व्यक्तिगत इच्छाओं को कोई महत्व नहीं दिया जाता। इसमें सरकार ही महत्वपूर्ण होती है और सरकार जिस का निर्णय लेती, जो वस्तु सेवा को उत्पादन का निर्णय लेती है तो उसी का उत्पादन किया जाता है। और इसमें अधिकतर वस्तुएँ लोगों की आवश्यकता के आधार पर ही निर्मित होती हैं और इसमें लोगों की क्रय शक्ति क्षमता के आधार पर वस्तुओं का वितरण नहीं होता, बल्कि राष्ट्र के सभी जरूरतमंद नागरिकों को निःशुल्क स्वास्थ्य सेवाएँ, शिक्षा आदि सभी इसमें उपलब्ध कराई जाती है। समाजवादी में निजी संपत्ति का कोई स्थान नहीं होता है, प्रत्येक वस्तु राज्य की होती है। तो ये इसका समाजवादी का एक गुण भी है और अवगुण है कि इसमें कोई निजी संपत्ति नहीं होती, जिसके कारण कोई भी व्यक्ति कार्य करने के अधिक कार्य करने के लिए प्रेरित नहीं हो पाता, क्योंकि हर एक व्यक्ति लाभ कमाने की इच्छा से ही कार्य करता है। तो जिसके कारण बीसवीं शताब्दी में सोवियत संघ का विघटन होने के कारण यूरोपियन देशों ने समाजवादी अर्थव्यवस्था भी धीरे धीरे वहां समाप्त हो गई।
आज वर्तमान युग में अधिकांश अर्थव्यवस्थाएं मिश्रित हैं। भारत भी मिश्रित अर्थव्यवस्था वाला देश है, अर्थात सरकार तथा बाजार एक साथ इन तीनों प्रश्नों के उत्तर देते हैं कि क्या उत्पादन किया जाए, किस प्रकार उत्पादित हो और किस प्रकार वितरण किया जाए। तो मिश्रित अर्थव्यवस्था में बाजार उन्हीं वस्तु सेवाओं को सुलभ कराता है जिसका वह अच्छी तरह उत्पादन कर सकता है तथा सरकार उन वस्तु सेवाओं को सुलभ कराती है जिन्हें बाजार सुलभ कराने में विफल रहता है। अर्थात इसमें सरकारी तथा निजी दोनों प्रकार के उद्योग तथा सेवाएं आपस में कार्य करते हैं और कुछ वस्तुएं का निर्माण निजी क्षेत्रों के लिए संरक्षित कर दिया जाता है और कुछ ऐसी वस्तुएं जो निजी व्यक्ति लोगों को उपलब्ध नहीं करा पाते हैं उसका निर्माण सरकार करती है। जैसे भारत में आपने देखा होगा रेलवे और रेलवे, सड़क, बिजली, पानी, ये सारे कार्य सरकार उपलब्ध कराती है। तो भारत एक मिश्रित अर्थव्यवस्था वाला देश है जिसका लाभ आज भारत के सभी निम्न तथा मध्यम सभी वर्गों को प्राप्त हो रहा है। योजना क्या होती है? किसी भी देश के संसाधनों का प्रयोग किस पर किस प्रकार किया जाना चाहिए उसी को हम योजना कहते हैं। भारत में पांच वर्षों की योजना का निर्माण किया गया, इसी को पंचवर्षीय योजना कहते हैं। और यह पंचवर्षीय योजना का जो निर्माण था उसका हमने शब्दावली सोवियत संघ से ली और इस योजना का उद्देश्य न केवल पांच वर्ष बल्कि आगामी वर्षों में भी उद्देश्य को प्राप्त करने का आ, हमारा निश्चय होता है। और आधुनिक प्रौद्योगिकी जो लक्ष्य होते हैं और साथ ही रोजगार बढ़ाने के लिए जो हम कार्य कर सकते हैं और इसके साथ साथ कृषि, उद्योग आदि, सिंचाई, ये सब हमारे पंचवर्षीय योजनाओं के लक्ष्य रहे हैं। तो सबसे पहले पंचवर्षीय योजना 1950 में प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में योजना आयोग की स्थापना की गई और यहीं से हमारे देश में पंचवर्षीय योजना का सूत्रपात हुआ। पंचवर्षीय योजना के निर्माण के कुछ लक्ष्य होते हैं, जैसे संवर्धि, आधुनिकीकरण, आत्मनिर्भरता और समानता, ये इसके प्रमुख लक्ष्य होते हैं। और सीमित संसाधनों का कैसे हम अधिक से अधिक प्रयोग करें जिससे देश का आर्थिक विकास संभव हो सके, क्योंकि हमारा देश एक गरीब देश है जहाँ संसाधन सीमित मात्रा में उपलब्ध है, तो हमें कम संसाधनों का प्रयोग करते हुए अधिक से अधिक लाभ प्राप्त करना होता है। संवर्धी, इसका अर्थ होता है देश में वस्तु और सेवाओं की उत्पादन क्षमता में वृद्धि करना, अर्थात अधिक से अधिक मात्रा में वस्तुओं और सेवाओं का उत्पादन करना ताकि उपभोक्ताओं को अधिक से अधिक वस्तुएं प्राप्त हो, परिवहन का विकास हो, बैंकिंग का विकास हो और जिससे इंफ्रास्ट्रक्चर में वृद्धि हो देश के। भारत में योजना, पंचवर्षीय योजना निर्माण में कई विचारकों का योगदान रहा, जिसमें सबसे अधिक योगदान हमारे अर्थशास्त्री महलनोबिस का नाम आता है। इनका योगदान सबसे अधिक रहा और इन्होंने उन्नीस सौ छियालीस में ब्रिटेन की एक सोसाइटी के इनको सदस्य बनाया गया और भारत में भारतीय सांख्यिकी संस्थान की स्थापना इनके द्वारा की गई और इन्हीं के मार्गदर्शन में भारत में दूसरी पंचवर्षीय योजना तथा उससे आगामी पंचवर्षीय योजनाओं का निर्माण भी हुआ। तो इनका पंचवर्षीय योजनाओं में भारत की में बहुत अधिक योगदान है। इसके बाद आता है सेवा क्षेत्र। सेवा क्षेत्र उसे कहा जाता है जो देश के आर्थिक विकास के साथ साथ इसका विकास होता है, जिसमें जीडीपी में बहुत अधिक इसका योगदान होता है। वर्तमान समय में जो विकसित देश हैं उनमें जीडीपी का 60 से 70 परसेंट सेवा क्षेत्र का होता है। और सेवा क्षेत्र में क्या आता है, जो लोग कार्य करते हैं, जैसे उद्योगों में और चिकित्सा सेवा में या परिवहन में या संचार के साधनों में, कई जगह पे जो लोग अपनी सेवाएं देते हैं उन सभी का योगदान जीडीपी में बढ़ता जा रहा है। तो अर्थशास्त्र में सबसे ज्यादा आज जिसकी चर्चा की जाती है वो आता है जीडीपी, जिसको बोलते हैं सकल घरेलू उत्पाद। और जीडीपी एक वर्ष की अवधि में देश में हुए सभी वस्तु सेवाओं का उत्पादन का बाजारी मूल्य को कहते हैं। यदि जीडीपी में वृद्धि होगी तो देश में आर्थिक विकास होगा, यदि जीडीपी में कमी होगी तो देश के आर्थिक विकास में भी कमी आएगी। तो इसलिए जीडीपी आज बहुत ही हमारे लिए इम्पोर्टेंट है। और किसी भी देश की अर्थव्यवस्था में तीन क्षेत्रों का, कृषि, उद्योग और सेवा, इन तीनों का बहुत अधिक महत्व होता है। आधुनिकीकरण, आज प्रत्येक देश वस्तु और सेवाओं का उत्पादन बढ़ाने के लिए नई-नई तकनीक का प्रयोग करता है। पुराने, जैसे किसान पुराने बीजों के स्थान पर नए बीजों का प्रयोग करता है, उसी प्रकार कई फैक्ट्री नई मशीनों का प्रयोग करती है जिससे उनकी उत्पादन क्षमता बढ़ जाती है। तो आधुनिकीकरण से किसी भी देश का आर्थिक विकास बहुत तेजी से बढ़ता है। और इसके साथ साथ आत्मनिर्भरता, ये एक लक्ष्य और है हमारी पंचवर्षीय योजनाओं का। आत्मनिर्भरता के अंतर्गत हम लोग क्या करते हैं कि अपने देश में अधिक से अधिक ऐसी वस्तुओं का उत्पादन करना करते हैं जो उससे हमें आयात से बचें। तो स्वतंत्रता के बाद हमारे देश में सबसे पहले खाद्यान्न के मामले में आत्मनिर्भरता का लक्ष्य को निर्धारित किया गया और इसके लिए सरकार ने आयाती खाद्यान्न, विदेशी प्रौद्योगिकी आदि की निर्भरता को कम करने का प्रयास करा, क्योंकि अगर बहुत अधिक मात्रा में हम विदेशों पर निर्भर होंगे तो उससे विदेशी हस्तक्षेप बढ़ता चले जाएगा किसी भी देश की अंदरूनी मामले में। समानता, केवल आर्थिक विकास से ही किसी देश का आर्थिक विकास संभव नहीं है, उसके लिए समानता भी होनी बहुत जरूरी है। तो आर्थिक विकास के साथ साथ जो धन की प्राप्ति होती है उसका वितरण सभी वर्गों में बराबर होना चाहिए, तभी किसी भी देश का आर्थिक विकास सही ढंग से हो सकता है। तो सरकार द्वारा ऐसे योजनाओं का निर्माण किया जाता है जिससे निर्धन वर्ग के लोगों को अधिक से अधिक लाभ हो।
और इसके साथ साथ आधुनिकीकरण और आत्मनिर्भरता के लक्ष्य भी प्राप्त होता रहे। तो सरकार ने 1950 से 1990 तक सात पंचवर्षीय योजनाओं में अपने चार लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए कार्य किए। इसमें था कृषि, उद्योग, व्यापार, ताकि हमारा विकास अधिक से अधिक हो सके। वर्ष 1991 के बाद भारत में विकास से संबंधित नीतियों को अपनाया और व्यापारिक क्षेत्र में वृद्धि हुई। कृषि, भारत में कृषि का बहुत अधिक महत्व है क्योंकि भारत में 50 प्रतिशत से अधिक लोग कृषि कार्य करते रहे हैं। स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद सरकार ने सबसे पहले भू सुधारों और चमत्कारी बीज जिन्हें हाइब्रिड बीज कहा जाता है, उसका प्रयोग करके भारतीय कृषि में एक क्रांति उत्पन्न करी। तो इसमें सबसे पहले है भू सुधार। आज़ादी के से पहले हमारे देश में जमींदार, जागीरदारों का भूमि पर वर्चस्व था, जिससे खेती कार्यों में कोई सुधार नहीं हो पा रहे थे। सरकार ने देखा कि हमें बड़ी मात्रा में अमेरिका से अनाज आयात करना पड़ता है और हमारी जो विदेशी मुद्रा है बहुत अधिक खर्च करनी पड़ती है। तो सरकार ने कृषि क्षेत्र में विकास के लिए सबसे पहले भू सुधारों की प्रणाली को अपनाया, जोतों का दोबारा से निर्धारण किया और बिचौलियों को समाप्त किया। बिचौलिए जो किसानों और मेन जो तुम्हारा व्यापार होता है उसके बीच में जो लोग कार्य करते हैं उनको समाप्त किया ताकि किसानों को उनकी उपज का सीधा लाभ मिल सके। तो सरकार ने भूमि का दोबारा निर्धारण किया, जमींदारों से भूमि लेकर गरीब किसानों को दी, जिसका लाभ यह हुआ कि 200 से ज्यादा काश्तकारों का सरकार से सीधा संपर्क हुआ और वे जमींदारों द्वारा किए गए शोषण से मुक्त हो गए। इससे उत्पादन में बहुत अधिक वृद्धि हुई और इसका लाभ उठाकर बहुत सारे किसानों ने विकास कार्य किया।
कि कृषि कार्य में जैसे श्रमिक थे और भूमि सुधार के कई कार्य नहीं हो पा रहे थे, क्योंकि कई श्रमिक ऐसे थे जिनको, जिनके अब भी बड़े और अमीर किसानों के यहाँ भूमिहीन कृषक के रूप में कार्य करना पड़ता था। भारत के कानून में भी कई प्रकार की बाधाएँ थी, जिससे बड़े जमींदारों ने इसका लाभ उठाया और कई प्रकार के जो भूमि थी उनको किसानों को देने के बजाय अपने ही सगे संबंधियों के नाम कराकर वे भूमि को बचा ले गए। इसके बाद सरकार को अपनी भूल का एहसास हुआ और सरकार ने फिर दोबारा से नए नियम बनाए और किसानों को भूमि का मालिक बनाया। तो भूमि सुधार एक प्रकार का हरित क्रांति में बहुत अधिक महत्वपूर्ण योगदान रहा है, क्योंकि अगर भू सुधार नहीं होते तो किसानों के पास अपनी जमीन नहीं होती और वे प्रेरित होकर कार्य नहीं करते। हरित क्रांति स्वतंत्रता के समय देश की 75% जनसंख्या कृषि पर आधारित थी या आश्रित थी और इस क्षेत्र में बहुत कम उत्पादकता थी, क्योंकि हमारे जो किसान थे पुरानी प्रौद्योगिकी, पुरानी तकनीक का प्रयोग करते थे और किसानों के पास बहुत सारे संसाधन नहीं थे और भारतीय कृषि मानसून पर भी निर्भर थी और जिसके कारण जिस वर्ष मानसून या वर्षा कम होती थी तो किसानों की कठिनाई बढ़ जाती थी। सिंचाई सुविधा ना होने के कारण भारतीय कृषि में बहुत अधिक गतिरोध उत्पन्न हो जाता था, तो जिसके कारण भारत में जो कृषि की उत्पादन दर थी वो बहुत कम थी अन्य देशों की तुलना में। तो सरकार ने सबसे पहले हरित क्रांति के लिए हाइब्रिड बीजें, हाइब्रिड बीज जो उच्च पैदावार वाली किस्में होती है जिससे उत्पादन अधिक होता है, खासकर गेहूँ और चावल, इसके प्रयोग की शुरुआत भारत में करी। इन बीजों के प्रयोग के लिए पर्याप्त मात्रा में उर्वरक, कीटनाशक दवाइयों, जल आदि की आवश्यकता पड़ती थी।
अर्थात सही आगतों का सही अनुपात में प्रयोग करना आवश्यक था, तभी इन बीजों का लाभ किसानों को प्राप्त होता। और इसके साथ साथ कीटनाशक दवाइयां और उर्वरकों का भी प्रयोग करने की इसमें बहुत ज़्यादा आवश्यकता थी। तो जो हरित क्रांति के दो चरण हुए, एक 1960 से लेकर 1970 के दशक तक और दूसरा था 1970 से 1980 तक। तो हाइब्रिड बीजों का प्रयोग पंजाब, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु जैसे अमीर राज्यों तक ही प्रारंभ में सीमित रहा और खासकर गेहूं के लिए गेहूं में इसका अधिक प्रयोग किया गया। हरित क्रांति का दूसरा चरण 1970 से 1980 तक था और इस हाइब्रिड का प्रयोग धीरे धीरे अन्य राज्यों तक भी पहुंचा और कई सारी फसलों को भी इसका लाभ प्राप्त हुआ। इस प्रकार हरित क्रांति प्रौद्योगिकी की हाइब्रिड बीजों की प्रौद्योगिकी का विस्तार कई राज्यों तक पहुंचा और कई फसलों को लाभ हुआ। हरित क्रांति प्रौद्योगिकी के कारण भारत खाद्यान्न उत्पादन के मामले में आत्मनिर्भर हो गया और अब भारत को अमेरिका अन्य देशों से खाद्यान्न की आयात करने की आवश्यकता नहीं थी। लेकिन इसका प्रयोग अधिकांश अमीर जो हमारे किसान थे उनको ज़्यादा इसका लाभ मिला। अगर किसान अपनी उपज का उत्पादन को बाजार में ना बेच सकें तो इसको किसी भी देश की अर्थव्यवस्था में लाभ नहीं कहा जा सकता। जब किसान अपने उत्पादन का अधिकांश भाग किसानों में बेचते हैं तो इसका लाभ देश की अर्थव्यवस्था को मिलता है और इसी को किसानों द्वारा उत्पादित खाद्यान्न को बाजार में बेचे जाने अंश को विपणन अधिदेश कहा जाता है। अर्थात अपनी उपज का अधिकांश भाग बाजारों में बेचना। तो गेहूं और चावल, खासकर गेहूं और चावल में किसानों ने अच्छा उत्पादन किया और उसका एक खासा भाग बाजार में बेचा, जिससे जिसके फलस्वरूप क्या हुआ कि भारत में खाद्यान्नों के स्टॉक में वृद्धि हुई और जिसका लाभ भारत सरकार को यह मिला कि कभी अकाल आदि या प्राकृतिक आपदा के समय हम इस स्टॉक का प्रयोग कर सकते थे।
इसके साथ साथ हरित क्रांति का प्रयोग करना एक जोखिम कार्य भी था, जिससे छोटे किसानों और बड़े किसानों के बीच असमताएं बढ़ने की संभावना थी, क्योंकि बड़े किसान अधिक मात्रा में खादों को खरीद सकते थे, कीटनाशक खरीद सकते थे, बीजों को खरीद सकते थे। लेकिन सरकार ने इन सभी संभावना को समाप्त करते हुए छोटे किसानों को भी कम दामों में उर्वरक और उनको आर्थिक सहायता दी, ताकि वो लोग भी अमीर किसानों के समान ही उत्पादन कार्य कर सकें। तो किसानों को सरकार ने खाद खाद तथा कीटनाशक, खाद और कीटनाशक में सब्सिडी दी, अर्थात कम कीमत पर उनको उपलब्ध कराया। तो इस क्रांति का लाभ धनी किसानों के साथ साथ गरीब किसानों को भी मिला। इसमें एक बहस ये भी होती है कि कि हाइब्रिड जो बीजों का प्रयोग का जो प्रोत्साहन था, कुछ लोगों के अनुसार वो बहुत जोखिम भरा था। अगर किसान हाइब्रिड का इस्तेमाल करते तो उनको उसके लिए खाद, पानी, रासायनिक खाद, कीटनाशक दवाइयां आदि का प्रयोग भी करना होता, सिंचाई के साधन को भी अपनाना पड़ता। लेकिन सरकार ने इन सभी चीजों की सहायता किसानों को उपलब्ध कराई और इससे ना केवल देश में 1960 के बाद आत्मनिर्भर बना खाद्यान्न के मामलों में, बल्कि आज भारत विदेशों को भी कई प्रकार के खाद्यान्न निर्यात भी करता है। तो ये भारत सरकार और किसानों की बहुत बड़ी उपलब्धि थी कि भारत ने हरित क्रांति के माध्यम से अपने को आत्मनिर्भर किया। इसके साथ साथ 1950 और 90 में जो जीडीपी थी, जिसमें कृषि का अंश में थोड़ा कमी आई, और जब किसी देश का आर्थिक विकास बढ़ता है तो उसमें कृषि से निर्मित वस्तुओं की जीडीपी की मात्रा कम होती चली जाती है और उद्योग तथा सेवा क्षेत्र की बढ़ती चली जाती है। तो भारत में भी इसी प्रकार जीडीपी के स्तर में अब कृषि की तुलना में उद्योग तथा सेवा क्षेत्र की योगदान अधिक होता जा रहा है। इस चार्ट के आधार पर हम देखते हैं कि 1950-51 में कृषि क्षेत्र 70.1 भारत में जीडीपी का हिस्सा जो आय आती थी 1990 और इक्यानवे में इतना हो गया 66.8। उद्योग 10.7 थे जो बढ़ के 12.7 हो गए। सेवाएं जो 17.2 थी वो अब 20.5 हो गई 1990 और इक्यानवे के आंकड़ों के आधार पर। तो ये था हमारे देश में हरित क्रांति का चरण, जिसमें हमारे देश ने खाद्यान्न के मामले में आत्मनिर्भरता प्राप्त करी। उद्योग और व्यापार, तो पंचवर्षीय योजना में हम लोगों ने उद्योग तथा व्यापार में भी देखा कि कैसे देश में समृद्धि आ सकती है। तो पंचवर्षीय योजना में औद्योगिक विकास को अधिक बल दिया गया। खासकर दूसरी पंचवर्षीय योजना में औद्योगिक क्षेत्र को बहुत अधिक महत्व दिया गया और इसमें सूती वस्त्र, पटसन आदि को बढ़ावा दिया गया। जब से इससे इससे पूर्व केवल सूती वस्त्र और पटसन को ही आ, हमारे देश में महत्व दिया गया था, लेकिन दूसरी पंचवर्षीय योजनाओं में हमारे देश में बहुत तेजी से औद्योगिक विकास हुआ और हमारे जो नीति निर्माता थे उन्होंने कहा कि देश का विकास कैसे होना चाहिए, सरकारी क्षेत्र में होना चाहिए या निजी क्षेत्र में होना चाहिए। तो आज़ादी के बाद हमने देखा कि हमारे जो उद्योगपति थे उनके पास निवेश करने के लिए या धन लगाने के लिए बहुत अधिक पूंजी नहीं थी और आज़ादी के बाद हमारा देश का बाजार भी बड़ा नहीं था। तो ऐसी दशा में सरकार ने सोचा कि राज्यों को औद्योगिक क्षेत्र विकसित करने के लिए पूंजी दी जाए। इसके साथ साथ जो बड़े उद्योग होते हैं, लोहा इस्पात उद्योग, रेलवे, हवाई जहाज, इनको सरकारी क्षेत्र में के माध्यम से विकास किया जाए, क्योंकि इसमें बहुत अधिक धन की आवश्यकता होती है। तो सरकार ने द्वितीय पंचवर्षीय योजना में यह निर्णय लिया कि सरकार अर्थव्यवस्था में बड़े और भारी उद्योगों को स्वयं लगाएगी या उन पर नियंत्रण रखेगी और राज्य भी उद्योगों पर नियंत्रण रखेंगे। इसके साथ साथ कुछ निजी कंपनियां, कुछ निजी क्षेत्र को भी ये जिम्मेदारी दी गई कि वे सार्वजनिक क्षेत्र के उद्योगों के साथ मिलकर अग्रणी भूमिका निभाएंगे। तो सरकार ने सबसे पहले 1956 में नई औद्योगिक नीति बनाई, जिसमें भारी उद्योगों पर नियंत्रण रखने के लिए राज्य के लक्ष्य के अनुसार औद्योगिक नीति प्रस्ताव 1956 को स्वीकार किया गया। द्वितीय योजना में समाज के समाजवादी स्वरूप को आधार तैयार करने का भी प्रयास किया गया। उद्योगों को तीन क्षेत्रों में बांटा गया। प्रथम वर्ग में वो उद्योग शामिल थे जिन पर राज्यों का स्वामित्व था। दूसरे वर्ग में वो उद्योग शामिल थे जो केवल निजी तथा सरकारी क्षेत्रों के, के साथ मिलकर कार्य कर सकते थे। और तीसरे वर्ग में वो उद्योग शामिल किए गए जो केवल निजी क्षेत्र के अंतर्गत आते थे, जो छोटे टाइप के उद्योग हुआ करते थे। तो तीन प्रकार के उद्योग, एक उद्योग वो जो केवल राज्य सरकार के अधीन, दूसरे वो जिसमें राज्य सरकार और निजी दोनों मिलकर कार्य करते थे, और तीसरे वो जो केवल निजी क्षेत्र के लिए थे। और इसके लिए सरकार ने लाइसेंस प्रणाली आरंभ करी और राज्य के नियंत्रण में ही सारे उद्योगों को रखा गया। नया उद्योग तब तक नहीं लगाया जा सकता था जब तक राज्य सरकार उनको लाइसेंस नहीं देती थी। तो इसके साथ साथ सरकार ने पिछड़े क्षेत्रों में, खासकर बैकवर्ड इलाकों के क्षेत्रों को विकास करने के लिए सरकार ने ऐसे क्षेत्रों में लाइसेंस अधिक दिए ताकि पिछड़े क्षेत्रों का विकास संभव हो सके। जैसे वहां कम लागत पर बिजली दी गई, करों में छूट दी गई। इससे क्या हुआ कि जो पिछड़े हुए क्षेत्र थे वहां अधिक मात्रा में उद्योग स्थापित हुए। निजी क्षेत्रों ने भी ऐसे क्षेत्रों में बहुत अधिक उद्योग लगाए जहां पे उनको बिजली की सुविधा प्राप्त हुई, कर नहीं देना पड़ता था और आदि सुविधाएं मिली। लघु उद्योग, सरकार ने देश में आर्थिक विकास को बढ़ावा देने के लिए लघु उद्योगों की भी स्थापना करी और कार्वे समिति के अनुसार सरकार ने 1950 के बाद जो औद्योगिक इकाइयाँ पाँच लाख रुपए से एक करोड़ का निवेश करती थी, उन्हें लघु उद्योगों की श्रेणी में रखा गया। ऐसा माना जाता है कि लघु उद्योग श्रम प्रधान होते हैं और बड़े पैमाने पर यहाँ पे श्रमों का प्रयोग होता है, जिससे क्या होता है, लोगों को अधिक मात्रा में रोजगार की प्राप्ति होती है, रोजगार सृजन करते हैं ये। और ये बड़े औद्योगिक फर्मों के साथ प्रतिस्पर्धा नहीं करते, बल्कि उन लोगों के लिए एक कड़ी का काम करते हैं, उनके लिए एक प्रकार के औजार, वस्तुएं आदि का भी निर्माण में सहयोग करते हैं। तो देश में सरकार ने कुछ क्षेत्र लघु उद्योगों के लिए आरक्षित किए ताकि बड़े उद्योग उस क्षेत्र में उत्पादन कार्य ना कर सकते। तो छोटे उद्योगों को संरक्षण देने के लिए सरकार ने कुछ वस्तुओं को केवल लघु उद्योगों के लिए रखा। व्यापारिक नीति तथा आयात प्रतिस्थापन नीति। सरकार ने उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद जब देश आजाद हुआ तो नई व्यापारिक नीति बनाई और प्रथम सात पंचवर्षीय योजना में इसका व्यापक असर देखने को मिला और सरकार ने जो आयात प्रतिस्थापन की नीति बनाई उसका उद्देश्य था कि आयात को कम करना और देश के उद्योगों को बढ़ावा देना। तो सरकार ने इस प्रकार की नीति का निर्माण किया कि विदेशों के उद्योगों से अपने देश के उद्योगों की रक्षा की जाए, उनको संरक्षण दिया। तो दो प्रकार के संरक्षण सरकार ने दिया, एक था परिशुल्क और एक कोटा। परिशुल्क का मतलब होता है कस्टम ड्यूटी, तो जो आयातित वस्तुओं पे लगाए जाते थे, जिससे विदेशों से आने वाली वस्तुएं महंगी हो जाती थी और उससे हमारे देश के उद्योगों का संरक्षण होता था। दूसरा होता था कोटा। कोटे का मतलब है केवल उन्हीं वस्तुओं को यहाँ पर मंगाया जाता था जिनका सरकार कोटा निर्धारित कर देती थी, उससे अधिक मात्रा में विदेशी वस्तुएं हमारे देश में नहीं आ सकती थी। तो परिशुल्क और कोटे का प्रभाव से आयात प्रतिबंधित हो जाते थे और इससे हमारे देश के उद्योगों को रक्षा प्राप्त होती थी। और इस संरक्षणवादी नीति के कारण हमारे देश में उद्योगों को पनपने का मौका मिला और वे बाद में जब अपने पैरों में खड़े हो गए तो विदेशों से प्रतिस्पर्धा करना उन्होंने सीख लिया। तो यही हमारे जो व्यापार का सरकार द्वारा व्यापार नीति बनाई गई थी उसका ये प्रमुख लक्ष्य था।
आप देख रहे हैं इस चित्र में कि हमारे देश में 1990-91 में किस प्रकार का जो क्षेत्र है कृषि और आपका उद्योग और सेवाएं, इनके क्या क्या योगदान रहा राष्ट्रीय आय में या जीडीपी में। 1950-51 में कृषि का योगदान 59% था, जो अब घटकर 34 केवल रह गया है। ऐसे ही तुम्हारा जो उद्योगों का केवल 13% योगदान था राष्ट्रीय आय में या घरेलू जीडीपी में, वो 24.6 हो गया है। और सेवाएं क्षेत्र जो केवल 28 थे, अब 40.5 हो गए। तो इससे पता चलता है कि हमारे देश में सेवाओं में बहुत अधिक वृद्धि हुई है और उस क्षेत्र में बहुत अधिक विकास हुआ है। तो विलासिता वस्तुओं पर हम जो प्रतिबंध लगाते हैं उससे हमें विदेशी मुद्रा के संरक्षण में भी बढ़ोतरी होती है, क्योंकि विदेशी मुद्रा वह मुद्रा होती है जिससे हम विदेशी वस्तुएं खरीदते हैं और उसको संरक्षण रखना बहुत आवश्यक है। विदेशी विदेशी मुद्रा जितनी ज़्यादा हमारे पास होगी तो हम उतनी अधिक मात्रा में वस्तुएं जरूरत के समय खरीद सकेंगे। औद्योगिक विकास पर नीतियों का प्रभाव, तो सात पर सात पंचवर्षीय योजना के दौरान भारत की में जो औद्योगिक क्षेत्र की उपलब्धियां थी वो काफी सही रही और जीडीपी का जो अनुपात था 1950-51 में 11.8 था, जो 1990 और इक्यानवे में 24.6 हो गया। तो इसका मतलब यह है कि हमारे देश में औद्योगिक क्षेत्र में काफी प्रगति हुई है और वर्तमान समय में 6% वार्षिक प्रगति हमारे देश में उद्योगों की रही है, जो कि एक प्रकार के प्रशंसनीय योग्य है। भारत में आरंभ में सूती वस्त्र पटसन उद्योगों तक ही विकास हुआ था, लेकिन अब हमारे क्षेत्र में सार्वजनिक क्षेत्र के साथ साथ निजी क्षेत्रों में भी व्यापक उद्योग स्थापित हो रहे हैं। और इलेक्ट्रॉनिक्स और आपका ऑटोमोबाइल्स क्षेत्र में भारत में बहुत तेजी से विकास हुआ है। आज आप देख रहे हैं मारुति है, हुंडई है, आपकी टोयोटा, कई विदेशी कंपनियों की कारें भारत में निर्मित होती हैं और फिर हम उसका निर्यात भी करते हैं। तो ये कोई एक दिन में नहीं हुआ, इसका धीरे धीरे उद्योगों का विकास हुआ है। तो इसके लिए सार्वजनिक और निजी क्षेत्र दोनों की उद्योग भारत में एक साथ कार्य करते हैं, जिसको हम बोलते हैं मिश्रित अर्थव्यवस्था। और अब सरकारी क्षेत्रों की तुलना में निजी क्षेत्रों का योगदान पहले से ज्यादा बढ़ता जा रहा है। पहले सरकारी क्षेत्रों का जिस क्षेत्र में एकाधिकार था वो धीरे धीरे समाप्त हो रहा है और 1990 के दशक में भारत में व्यापारिक विदेशी कंपनियों के लिए भी प्रवेश के द्वार खोले गए, जिससे आज हमारे देश में विदेशी कंपनियां भी बहुत अधिक मात्रा में पूंजी निवेश कर रही हैं और जिससे आज हम, हमारे को विदेशों से नई नई तकनीकी के जानकारी के माध्यम से हमारे देश में नए नए उद्योग स्थापित हो रहे हैं। और आप देख रहे हैं कि कई प्रकार के नए मोबाइल हमारे देश में उपभोक्ताओं को मिल रहे हैं। लैपटॉप, मोबाइल, कारें जो विदेशों में लॉन्च होती तो हमारे देश में भी हो जाती हैं, जबकि उन्नीस सौ इक्यानवे से पूर्व ये सुविधा भारत में नहीं थी। उस समय संरक्षणवाद की नीति सरकार ने अपना रखी थी, लेकिन आज भारत में जो संरक्षणवाद की नीति अपनाई थी उससे ये लाभ मिला कि आज भारत की कई सारी कंपनियां अच्छा कार्य कर रही हैं और विदेशी कंपनियों के साथ प्रतिस्पर्धा कर रही हैं। और आज लाइसेंस राज जो पहले हुआ करते थे, कठोर लाइसेंस राज, उनको सरकार ने छूट दे दी है उसमें, ताकि हमारे देश में बहुत तेजी से आर्थिक विकास संभव हो सके। तो आज जो लाइसेंस व्यवस्था में बहुत अधिक समय बर्बाद होता था, उसकी कई विदेशी लोगों ने आलोचना करी, तो जिसका परिणाम स्वरूप ये हुआ कि आज उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद भारत में सरकार द्वारा लाइसेंस व्यवस्था बहुत लचीली कर दी गई है और अब सरकार द्वारा निर्यात को अधिक प्रोत्साहन दे रहा है, बल्कि आयात को रोकने की बजाय सरकार निर्यात को प्रोत्साहन दे रही है, जिसके लिए सरकार ने निर्यात एक्सपोर्ट जोन का भी गठन किया है, जिसमें कई सारे सेक्टर ऐसे बनाए गए हैं जो उत्पादन कार्य केवल निर्यात के लिए करते हैं। उससे भारत को बड़ी मात्रा में विदेशी मुद्रा प्राप्त होती है, जिसका उपयोग भारत अपने लिए जरूरतमंद की वस्तुएं खरीदने में करता है। तो निष्कर्ष के रूप में हम यही कहेंगे कि हमारी पंचवर्षीय योजनाओं के दौरान देश की आर्थिक प्रगति ठीक ठाक रही और इससे भारत को आत्मनिर्भर बनाने में बहुत अधिक मदद प्राप्त हुई। संरक्षण के कारण भारत के उद्योगों को विकास का अवसर मिला और उन्होंने काफी तरक्की करी, जिसके कारण भारत में 1991 के बाद नई आर्थिक नीति की शुरुआत हुई। तो ये था भारत में पंचवर्षीय योजनाओं के अंतर्गत देश का आर्थिक विकास की संभावनाएं। लघु उद्योग।
सरकार ने देश में आर्थिक विकास को बढ़ावा देने के लिए लघु उद्योगों की भी स्थापना करी और कार्वे समिति के अनुसार सरकार ने 1950 के बाद जो औद्योगिक इकाइयाँ पाँच लाख रुपए से एक करोड़ का निवेश करती थी, उन्हें लघु उद्योगों की श्रेणी में रखा गया। ऐसा माना जाता है कि लघु उद्योग श्रम प्रधान होते हैं और बड़े पैमाने पर यहाँ पे श्रमों का प्रयोग होता है, जिससे क्या होता है, लोगों को अधिक मात्रा में रोजगार की प्राप्ति होती है, रोजगार सृजन करते हैं ये। और ये बड़े औद्योगिक फर्मों के साथ प्रतिस्पर्धा नहीं करते, बल्कि उन लोगों के लिए एक कड़ी का काम करते हैं, उनके लिए एक प्रकार के औजार, वस्तुएं आदि का भी निर्माण में सहयोग करते हैं। तो देश में सरकार ने कुछ क्षेत्र लघु उद्योगों के लिए आरक्षित किए ताकि बड़े उद्योग उस क्षेत्र में उत्पादन कार्य ना कर सकते। तो छोटे उद्योगों को संरक्षण देने के लिए सरकार ने कुछ वस्तुओं को केवल लघु उद्योगों के लिए रखा। व्यापारिक नीति तथा आयात प्रतिस्थापन नीति। सरकार ने उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद जब देश आजाद हुआ तो नई व्यापारिक नीति बनाई और प्रथम सात पंचवर्षीय योजना में इसका व्यापक असर देखने को मिला और सरकार ने जो आयात प्रतिस्थापन की नीति बनाई उसका उद्देश्य था कि आयात को कम करना और देश के उद्योगों को बढ़ावा देना। तो सरकार ने इस प्रकार की नीति का निर्माण किया कि विदेशों के उद्योगों से अपने देश के उद्योगों की रक्षा की जाए, उनको संरक्षण दिया। तो दो प्रकार के संरक्षण सरकार ने दिया, एक था परिशुल्क और एक कोटा। परिशुल्क का मतलब होता है कस्टम ड्यूटी, तो जो आयातित वस्तुओं पे लगाए जाते थे, जिससे विदेशों से आने वाली वस्तुएं महंगी हो जाती थी और उससे हमारे देश के उद्योगों का संरक्षण होता था। दूसरा होता था कोटा। कोटे का मतलब है केवल उन्हीं वस्तुओं को यहाँ पर मंगाया जाता था जिनका सरकार कोटा निर्धारित कर देती थी, उससे अधिक मात्रा में विदेशी वस्तुएं हमारे देश में नहीं आ सकती थी। तो परिशुल्क और कोटे का प्रभाव से आयात प्रतिबंधित हो जाते थे और इससे हमारे देश के उद्योगों को रक्षा प्राप्त होती थी। और इस संरक्षणवादी नीति के कारण हमारे देश में उद्योगों को पनपने का मौका मिला और वे बाद में जब अपने पैरों में खड़े हो गए तो विदेशों से प्रतिस्पर्धा करना उन्होंने सीख लिया। तो यही हमारे जो व्यापार का सरकार द्वारा व्यापार नीति बनाई गई थी उसका ये प्रमुख लक्ष्य था। आप देख रहे हैं इस चित्र में कि हमारे देश में 1990-91 में किस प्रकार का जो क्षेत्र है कृषि और आपका उद्योग और सेवाएं, इनके क्या क्या योगदान रहा राष्ट्रीय आय में या जीडीपी में। 1950-51 में कृषि का योगदान 59% था, जो अब घटकर 34 केवल रह गया है। ऐसे ही तुम्हारा जो उद्योगों का केवल 13% योगदान था राष्ट्रीय आय में या घरेलू जीडीपी में, वो 24.6 हो गया है। और सेवाएं क्षेत्र जो केवल 28 थे अब 40.5 हो गए। तो इससे पता चलता है कि हमारे देश में सेवाओं में बहुत अधिक वृद्धि हुई है और उस क्षेत्र में बहुत अधिक विकास हुआ है। तो विलासिता वस्तुओं पर हम जो प्रतिबंध लगाते हैं उससे हमें विदेशी मुद्रा के संरक्षण में भी बढ़ोतरी होती है, क्योंकि विदेशी मुद्रा वह मुद्रा होती है जिससे हम विदेशी वस्तुएं खरीदते हैं और उसको संरक्षण रखना बहुत आवश्यक है। विदेशी विदेशी मुद्रा जितनी ज़्यादा हमारे पास होगी तो हम उतनी अधिक मात्रा में वस्तुएं जरूरत के समय खरीद सकेंगे। औद्योगिक विकास पर नीतियों का प्रभाव, तो सात पर सात पंचवर्षीय योजना के दौरान भारत की में जो औद्योगिक क्षेत्र की उपलब्धियां थी वो काफी सही रही और जीडीपी का जो अनुपात था 1950-51 में 11.8 था, जो 1990 और इक्यानवे में 24.6 हो गया। तो इसका मतलब यह है कि हमारे देश में औद्योगिक क्षेत्र में काफी प्रगति हुई है और वर्तमान समय में 6% वार्षिक प्रगति हमारे देश में उद्योगों की रही है, जो कि एक प्रकार के प्रशंसनीय योग्य है। भारत में आरंभ में सूती वस्त्र पटसन उद्योगों तक ही विकास हुआ था, लेकिन अब हमारे क्षेत्र में सार्वजनिक क्षेत्र के साथ साथ निजी क्षेत्रों में भी व्यापक उद्योग स्थापित हो रहे हैं। और इलेक्ट्रॉनिक्स और आपका ऑटोमोबाइल्स क्षेत्र में भारत में बहुत तेजी से विकास हुआ है। आज आप देख रहे हैं मारुति है, हुंडई है, आपकी टोयोटा, कई विदेशी कंपनियों की कारें भारत में निर्मित होती हैं और फिर हम उसका निर्यात भी करते हैं। तो ये कोई एक दिन में नहीं हुआ, इसका धीरे धीरे उद्योगों का विकास हुआ है। तो इसके लिए सार्वजनिक और निजी क्षेत्र दोनों की उद्योग भारत में एक साथ कार्य करते हैं, जिसको हम बोलते हैं मिश्रित अर्थव्यवस्था। और अब सरकारी क्षेत्रों की तुलना में निजी क्षेत्रों का योगदान पहले से ज़्यादा बढ़ता जा रहा है। पहले सरकारी क्षेत्रों का जिस क्षेत्र में एकाधिकार था वो धीरे धीरे समाप्त हो रहा है और 1990 के दशक में भारत में व्यापारिक विदेशी कंपनियों के लिए भी प्रवेश के द्वार खोले गए, जिससे आज हमारे देश में विदेशी कंपनियां भी बहुत अधिक मात्रा में पूंजी निवेश कर रही हैं और जिससे आज हम हमारे को विदेशों से नई नई तकनीकी के जानकारी के माध्यम से हमारे देश में नए नए उद्योग स्थापित हो रहे हैं। और आप देख रहे हैं कि कई प्रकार के नए मोबाइल हमारे देश में उपभोक्ताओं को मिल रहे हैं। लैपटॉप, मोबाइल, कारें जो विदेशों में लॉन्च होती तो हमारे देश में भी हो जाती हैं, जबकि उन्नीस सौ इक्यानवे से पूर्व ये सुविधा भारत में नहीं थी। उस समय संरक्षणवाद की नीति सरकार ने अपना रखी थी, लेकिन आज भारत में जो संरक्षणवाद की नीति अपनाई थी उससे ये लाभ मिला कि आज भारत की कई सारी कंपनियां अच्छा कार्य कर रही हैं और विदेशी कंपनियों के साथ प्रतिस्पर्धा कर रही हैं। और आज लाइसेंस राज जो पहले हुआ करते थे, कठोर लाइसेंस राज, उनको सरकार ने छूट दे दी है उसमें, ताकि हमारे देश में बहुत तेजी से आर्थिक विकास संभव हो सके। तो आज जो लाइसेंस व्यवस्था में बहुत अधिक समय बर्बाद होता था, उसकी कई विदेशी लोगों ने आलोचना करी, तो जिसका परिणाम स्वरूप ये हुआ कि आज उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद भारत में सरकार द्वारा लाइसेंस व्यवस्था बहुत लचीली कर दी गई है और अब सरकार द्वारा निर्यात को अधिक प्रोत्साहन दे रहा है, बल्कि आयात को रोकने की बजाय सरकार निर्यात को प्रोत्साहन दे रही है, जिसके लिए सरकार ने निर्यात एक्सपोर्ट जोन का भी गठन किया है, जिसमें कई सारे सेक्टर ऐसे बनाए गए हैं जो उत्पादन कार्य केवल निर्यात के लिए करते हैं। उससे भारत को बड़ी मात्रा में विदेशी मुद्रा प्राप्त होती है, जिसका उपयोग भारत अपने लिए जरूरतमंद की वस्तुएं खरीदने में करता है। तो निष्कर्ष के रूप में हम यही कहेंगे कि हमारी पंचवर्षीय योजनाओं के दौरान देश की आर्थिक प्रगति ठीक ठाक रही और इससे भारत को आत्मनिर्भर बनाने में बहुत अधिक मदद प्राप्त हुई। संरक्षण के कारण भारत के उद्योगों को विकास का अवसर मिला और उन्होंने काफी तरक्की करी, जिसके कारण भारत में 1991 के बाद नई आर्थिक नीति की शुरुआत हुई। तो ये था भारत में पंचवर्षीय योजनाओं के अंतर्गत देश का आर्थिक विकास की संभावनाएं।
अर्थशास्त्र विषय को और अच्छे से समझने के लिए आप मेरे YouTube चैनल को दिए हुए लिंक पर सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसके साथ मेरे YouTube चैनल को आप मोबाइल से भी सब्सक्राइब कर सकते हैं।